नमस्कार, UFT NEWS 24 में आपके साथ मैं हूं सिमरन कौर। फतेहपुर के असोथर मुराइन मोहल्ला निवासी नरसिंह मौर्य ने कहा कि उनकी बेटी पीहू, जिसकी जन्मतिथि 23 मई है, वो बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. का टीका 26 जुलाई को लगाया जाना था। आशा बहू राम सखी के द्वारा टीकाकरण करवाने हेतु सूचना देने पर प्रार्थी की माता पीहू को लेकर आशा बहू के घर टीकाकरण हेतु लेकर गई, जहां पर ए.एन.एम. सुशीला देवी के द्वारा टीका लगाया जाना था। उक्त दिनांक को टीका नहीं लगाया गया, लेकिन टीकाकरण कार्ड पर बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. के टीकाकरण की पूर्ण डिटेल भर दी गई। इसके उपरांत आशा बहू द्वारा टीकाकरण के लिए 3/9 को फिर से सूचित किया गया। इस पर प्रार्थी की माता पीहू को लेकर आशा बहू के घर गई तो ए.एन.एम. सुशीला देवी ने प्रार्थी की माता से कहा कि बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. का टीका उपलब्ध नहीं है, जब उपलब्ध होगा तो लगाया जाएगा। प्रार्थी की माता जब बिना टीकाकरण के वापस घर पहुंच गई तो प्रार्थी स्वयं आशा बहू के घर टीकाकरण न होने की वजह जानने के लिए पहुंचा, जहां ए.एन.एम. सुशीला देवी से मुलाकात हुई। टीकाकरण कार्ड दिखाते हुए बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. की जानकारी चाहिए तो ए.एन.एम. सुशीला देवी ने बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. का टीका उपलब्ध न होने की बात कही। तब प्रार्थी ने कार्ड दिखाते हुए पूछा कि जब टीका ही उपलब्ध नहीं है तो आपने पीहू के कार्ड पर टीका लग जाने की बात क्यों लिखी, जबकि पीहू को टीका लगा ही नहीं और आपके पास टीका उपलब्ध भी नहीं है। इसके बाद प्रार्थी ने अन्य आए हुए बच्चों के अभिभावकों से उनके कार्ड देखे तो उसमें भी टीका लगने के दिनांक को अंकित कर दिया गया था, लेकिन बच्चों के टीका नहीं लगाया गया। मामले को तूल पकड़ता देख और अपनी खामियों को सही करने के लिए आशा बहू राम सखी ने व ए.एन.एम. सुशीला देवी ने तुरंत प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र असोथर से बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. का टीका मंगवाया व उन लोगों को दोबारा बुलाकर टीका लगाया। कार्ड पर टीका नहीं लगाए बिना टीका लगाने का भरकर वापस कर दिया गया था। अब सवाल यह है कि यदि बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. का टीका उपलब्ध नहीं था तो कार्ड पर टीकाकरण के दिनांक को क्यों अंकित कर दिया गया। मामला बढ़ता देख अचानक बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. का टीका प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र असोथर में उपलब्ध कैसे हो गया। इस घटना को देखते हुए कह सकते हैं कि आशा बहू राम सखी व ए.एन.एम. सुशीला देवी द्वारा लोगों के साथ टीकाकरण के नाम पर धोखाधड़ी की जा रही है और बिना टीकाकरण के टीकाकरण की डिटेल भर देना ये साबित करता है कि उक्त बी.सी.जी. व ओ.पी.वी. का टीका गायब कर दिया जाता है। नरसिंह मौर्य ने जिला चिकित्सा अधिकारी को अवगत कराया कि महोदय से निवेदन है कि उक्त प्रकरण की उचित तरीके से जांच कराई जाए और जिन लोगों द्वारा इस प्रकरण में लापरवाही बरती जा रही है उन लोगों के खिलाफ उचित कार्रवाई की जानी चाहिए, जिससे नौनिहालों के जीवन के साथ खिलवाड़ न हो सके। UFT NEWS 24 के लिए असोथर से महेश कुमार की रिपोर्ट।